फ़िल्म इंडस्ट्री के एक एक्टर ने किया खुलासा कि कैसे वेब सीरीज के नाम पर उन्हें कुछ अश्लील वेब सीरीज ऑफर हुई, जिसके बाद इस एक्टर ने इस वेब सीरीज के लिए मना कर दिया। ये एक्टर इंडस्ट्री के बेहतरीन एक्टर्स में से माने जाते हैं और लंबे समय से इस इंडस्ट्री में एक्टिव है। मुकेश खन्ना की मैं बात कर रही हूँ, जो शुरुआत से ही फूहड़ता, अश्लीलता के खिलाफ बोलते आए हैं। उन्होंने बताया कि क्यों आज दिन तक वो किसी वेब सीरीज़ में नज़र नहीं आए। उनका कहना है कि ऐसा नहीं है कि उन्हें ऑफर्स नहीं आए। उन्हें दो वेब सीरीज़ ऑफर आई, जिसके बाद उन्होंने डायरेक्टर से कहा कि मुझे मेरे सीन्स बताओ डिटेल में। तब उन्होंने जो सीन सुना, उसके बाद उन्होंने इस सीरीज़ के लिए मना कर दिया। वो कहते हैं कि दो तीन लाइंस पढ़ी और उसके बाद ही आ गया कि एक मसाज करने वाली लड़की होगी, आप अनमैरिड होते हैं, फ्रस्ट्रेटेड होते हैं। तो मुकेश खन्ना कहते हैं कि इतना ही पढ़कर मैं समझ गया कि अश्लीलता है इसमें, और मैंने डायरेक्टर को ये भी कह दिया कि ये अश्लीलता नहीं है तो फिर क्या अश्लीलता है। मुकेश खन्ना ने कहा कि इस तरीके के अश्लील रोल्स करने से अच्छा कि मैं अपना जो काम कर रहा हूँ वही ठीक है। आपको बता दें कि मुकेश खन्ना अपना यूट्यूब चैनल चलाते हैं और उस पर एक शो भी है उनका, जहां पर वो कई सारे सेलिब्रिटीज़ से बात करते नजर आते हैं। जिस एपिसोड में मुकेश खन्ना ने ये खुलासा किया, उस एपिसोड में करणवीर वोरा उनके शो के गेस्ट थे और उन्हीं से बात करने के दौरान मुकेश खन्ना ने बताया कि कैसे पहले डायरेक्टर ने कहा कि अश्लीलता नहीं है और फिर जो सीन बताया, जो सीन नरेट किया, उसमें कूट कूट के अश्लीलता भरी हुई थी। मुकेश खन्ना उन लोगों में से एक है जिन्होंने कपिल शर्मा के शो को फूहड़ और घटिया कहा था और कहा था कि कैसे आदमियों को औरतों के लिबास पहनाकर ये जो है कॉमेडी के नाम पर फूहड़ता करते हैं।